नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में 7 जनवरी से आरटीपीसीआर लैब से कोरोना की जांच शुरू। झारखंड के 12 जिलों में स्थापित की जा चुकी आरटीपीसीआर लैब में 7 जनवरी से कोरोना की जांच शुरू होगी। स्वास्थ्य विभाग ने कोरोना के नए वेरिएंट बीएफ सात से निपटने के लिए इन जिलों में आरटीपीसीआर जांच शुरू करने के निर्देश संबंधित सिविल सर्जन को दिए हैं। अभी तक इन जिलों के सैंपल जांच के लिए दूसरे जिलों के मेडिकल कॉलेजों या सदर अस्पतालों में भेजे जाते थे, जहां पूर्व में लैब स्थापित की जा चुकी थी। बता दें, जिन जिलों में सात जनवरी से जांच शुरू करने के निर्देश दिए हैं उनमें गढ़वा, गिरिडीह, चतरा, लातेहार, लोहरदगा, जामताड़ा, पाकुड़, कोडरमा, खूंटी, रामगढ़, सिमडेगा तथा सरायकेला खरसावां शामिल हैं। इन जिलों में इमरजेंसी कोविड रिस्पांस पैकेज दो के तहत केंद्र से मिली राशि से आरटीपीसीआर लैब की स्थापना की गई है। प्रति लैब की स्थापना पर तीस तीस लाख रुपए खर्च हुए हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने 26 दिसंबर को कोरोना को लेकर हुई उच्च स्तरीय बैठक में इन जिलों में शीघ्र जांच शुरू करने के निर्देश दिए थे। झारखंड में पछुआ हवा चल रही है, इसी की वजह से आने वाले दिनों में शीतलहर चलेगी। तापमान में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। बता दें, बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के मौसम विभाग के मुताबिक कांके का तापमान शुक्रवार को 3.3 डिग्री तक गिर गया। आने वाले दिनों में इसके शून्य तक गिरने का अनुमान है। वहीं Ranchi स्थित मौसम केंद्र के मुताबिक पिछले 24 घंटे के दौरान खूंटी सबसे ठंडी जगह रही है। यहाँ का तापमान 6.1 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। अधिकतम तापमान के मामले में चाईबासा पहले नंबर पर रहा है। यहाँ का तापमान 27.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। बता दें, मौसम केंद्र Ranchi के मौसम वैज्ञानिक ने बताया है कि शुक्रवार शाम को Ranchi का न्यूनतम तापमान 9.2 डिग्री सेल्सियस रहा है, जो सामान्य से 0.3 डिग्री अधिक है। पिछले 24 घंटे के दौरान Ranchi के तापमान में 0.8 डिग्री सेल्सियस गिरावट दर्ज की गई है। जेएसएससी की फर्जी वेबसाइट से सतहत्तर सौ छप्पन पदों पर भर्ती के लिए मांगे आवेदन। झारखंड में नौकरी के नाम पर अभ्यर्थियों को ठगा जा रहा है। साइबर अपराधी नियुक्ति के नाम पर फर्जी विज्ञापन प्रकाशित कर अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन मांग रहे हैं, लेकिन किसी प्रकार की कानूनी कार्रवाई अब तक नहीं की गई। बता दें, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के नाम पर एक वेबसाइट झारपास डॉट इन से सतहत्तर सौ छप्पन विभिन्न पदों के अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। उक्त वेबसाइट पर प्रकाशित विज्ञापन में कहा गया है कि Jharkhand state public service commission विभिन्न पदों के लिए योग्य अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित करता है। तेरह दिसंबर से लेकर इकतीस जनवरी 2023 तक ऑनलाइन आवेदन दिया जा सकता है। सभी कैटेगरी के अभ्यर्थियों के लिए झारखंड का डोमिसाइल होना जरूरी है। पीएम मोदी की मां के निधन पर सीएम हेमंत ने जताया शोक। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मां हीरा बेन का शुक्रवार तड़के निधन हो गया। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन समेत सभी दलों के नेताओं ने पीएम की मां के निधन पर शोक जताया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की माता के निधन की खबर सुनकर दुख हुआ। माता पिता के जाने की भरपाई नहीं की जा सकती। दुख की इस घड़ी में मैं उनके प्रति संवेदना व्यक्त करता हूं। ईश्वर उनकी माता जी की आत्मा को शांति दे।
वहीं भारतीय जनता पार्टी के नेता और झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने एक के बाद एक कई ट्वीट किए हैं। उन्होंने लिखा, माँ को प्रणाम, ईश्वर से विनती है कि ऐसी माँ हर युग में धरती पर आए जो मातृभूमि के लिए नरेंद्र मोदी जी जैसा परिवर्तनकारी युग पुरुष पैदा करे। विनम्र श्रद्धांजलि। सम्मेद शिखर की पवित्रता सुनिश्चित करने की मांग को लेकर दिल्ली में आंदोलन। झारखंड सरकार और केंद्र सरकार द्वारा जैन समाज के सर्वाधिक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल सम्मेद शिखर जी को पर्यटन स्थल घोषित किए जाने को लेकर जैन समाज आंदोलित है। इसे लेकर देश के विभिन्न शहरों में प्रदर्शन हो रहा है। जैन समाज की मांग है कि सम्मेद शिखर जी को पवित्रता को बनाए रखने के लिए केंद्र और राज्य सरकार को अपना फैसला वापस लेना चाहिए। सरकार के इस फैसले से जैन समाज की भावना आहत हुई है। इसे लेकर दिल्ली के ऋषभ विहार जैन मंदिर में 26 दिसंबर से जैन समाज सम्मेद शिखर बचाओ आंदोलन कर रहा है, जिसमें दो लोग आमरण अनशन पर भी बैठे हैं, जिसके साथ जैन समाज के सैकड़ों लोग इस आमरण अनशन में खड़े हो रहे हैं। चुनाव कार्य से हटाए गए देवघर डीसी मंजूनाथ। भारत निर्वाचन आयोग ने देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री को चुनाव कार्य से हटा दिया है। देवघर जिले में चुनाव कार्य के संचालन का जिम्मा डीडीसी को सौंपा है। अब देवघर के जिला निर्वाचन पदाधिकारी के रूप में डीडीसी सभी निर्वाचन संबंधित कार्य का संचालन करेंगे। इससे पूर्व जिला निर्वाचन पदाधिकारी की भूमिका में डीसी मंजूनाथ भजंत्री थे। इस संबंध में भारत निर्वाचन आयोग ने सूचना जारी की है। भारत निर्वाचन आयोग के प्रधान सचिव अरविंद आनंद ने जारी पत्र में कहा है कि लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 43 की धारा तेरह क की उपधारा एक द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए झारखंड सरकार के परामर्श से आयोग ने 5 दिसंबर 2003 की अपनी अधिसूचना संख्या 508 झार दो हज़ार तीन में संशोधन किया है। अमित शाह झारखंड के हर जिले का दौरा करेंगे। झारखंड में नए सिरे से राजनीतिक सरगर्मी तेज होगी। भाजपा आलाकमान ने राज्य में गतिविधियां बढ़ाने का निर्णय किया है। इसी कड़ी में हाल ही में भाजपा के राष्ट्रीय महामंत्री सुनील बंसल राज्य के दौरे पर आए थे। उन्होंने अपने प्रवास के क्रम में कई वरीय नेताओं के विचार विमर्श किया। समाज के विभिन्न तबके के प्रबुद्ध लोगों से मुलाकात कर राज्य से संबंधित जानकारी ली। संगठन को भी धार देने के लिए टिप्स भी दिए। बता दें, अब पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह इस प्रक्रिया को और आगे बढ़ाएंगे। उनका दौरा सात जनवरी को प्रस्तावित है। राज्य में चुनावी अभियान आरंभ करने के लिए उन्होंने कोल्हान प्रमंडल के मुख्यालय चाईबासा को चुना है। तय कार्यक्रम के मुताबिक वे वहां प्रदेश स्तर के वरिष्ठ नेताओं संग बैठक कर दिशा निर्देश देंगे। इनमें प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश, भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी, संगठन महामंत्री नागेंद्र त्रिपाठी भाग लेंगे।
हर महीने के तीसरे शनिवार को शिक्षा कार्यालयों में नहीं होगी कोई बैठक। हर महीने के तीसरे शनिवार को प्रमंडल, जिला और प्रखंड के शिक्षा कार्यालय में शिक्षकों से संबंधित मामलों का निपटारा होगा। इस दिन इस कार्यालयों में कोई बैठक नहीं होगी। इस दिन शिक्षकों और शिक्षकेतर कर्मियों के विभिन्न लंबित मामलों और दावे जैसे अवकाश स्वीकृति, पेंशन, चिकित्सा प्रतिपूर्ति, भविष्य निधि से अग्रिम राशि की निकासी की स्वीकृति, सेवा पुस्तिका का संधारण, सत्यापन एवं बकाया वेतन भुगतान आदि का निपटारा प्रमुखता से किया जाएगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने शुक्रवार को इसे लेकर आदेश जारी किया। दरअसल सरकारी स्कूलों में प्रत्येक तीसरे शनिवार को अवकाश रहता है। इस दिन का सदुपयोग शिक्षक एवं शिक्षा से जुड़े कर्मी कर सके, इसे लेकर यह आदेश जारी किया गया है। हेमंत सोरेन के तीन साल के विकास कार्यों को देख बौखला गई बीजेपी। चंपई सोरेन। आदिवासी कल्याण सह परिवहन मंत्री चंपई सोरेन ने शुक्रवार को बीजेपी द्वारा हेमंत सरकार पर जारी किए गए चार्जशीट पर जमकर हमला किया है। चंपई सोरेन ने कहा है कि तीन साल के अंदर हेमंत सरकार ने विकास की जो लंबी लकीर खींच दी है, उससे भाजपा बौखला गई है। उन्होंने कहा है कि भाजपा ने 20 सालों तक यहाँ के खनिज संपदा का दोहन किया, झारखंड की खनिज संपदा से गुजरात और राज्य का विकास किया, जबकि झारखंड को सबसे पिछले पैदान पर खड़ा करने का काम किया है। यहाँ के संपदा से यहाँ की जनता को कोई लाभ नहीं मिला। भाजपा अब मुद्दा विहीन हो चुकी है और अपना सनाप तथ्यहीन आरोप लगाकर सरकार को बदनाम करने की कोशिश में लग रही है। नए साल पर हुड़दंगियों पर पुलिस करेगी सख्त कार्रवाई। नया साल दरवाजे पर है, सभी नए साल के इस पल को खुलकर जीना चाहते हैं। इसी में कई लोग नए साल के आगमन पर अवैध शराब बिक्री, शराब पीकर हुड़दंगी मचाते हैं, जिससे आम जनता को परेशानी होती है। प्रशासन इसे लेकर विशेष सतर्कता बरत रहा है। किसी भी तरह से अवैध शराब की बिक्री नहीं हो, इसके लिए जिला प्रशासन गंभीर है। कुर्मी को आदिवासी का दर्जा देने की मांग के कारण जान को खतरा। बेसरा। झारखंड अलग राज्य आंदोलन के अग्रणी नेता रहे सूर्य सिंह बेसरा को जान का खतरा महसूस हो रहा है। सीएच एरिया स्थित निर्मल गेस्ट हाउस में शुक्रवार को संवाददाता सम्मेलन में कहा है कि कुर्मी को आदिवासी का दर्जा देने का समर्थन करने की वजह से मुझे धमकी मिल रही है। खरसावां के शहीद स्थल जाने से रोका जा रहा है। आदिवासी करार देते हुए पुतला जलाया जा रहा है। इन सब खतरों के बीच झारखंड सरकार ने मेरा अंगरक्षक हटा लिया है। बेसरा ने कहा है कि झारखंडियों के लिए अलग राज्य लड़ाई लड़ने वाला आदिवासी विरोधी कैसे हो सकता है, लेकिन आदिवासी मूलवासी में दरार डालने वाली साजिश के तहत मेरी बातों का विरोध कर रहे हैं। यदि कुर्मी महतो को ट्राइबल बना दिया जाए तो यह ट्राइबल स्टेट घोषित हो सकता है।
Ranchi में सरस महोत्सव में महात्मा गांधी के चित्र की प्रदर्शनी। राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान में खादी ग्रामोद्योग और उद्योग विभाग द्वारा राष्ट्रीय खादी एवं सरस महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। इस महोत्सव में देश के अलग अलग हिस्सों से खादी, लघु एवं कुटीर उद्योग तथा गाँव की स्वयं सहायता समूह द्वारा बनाए गए उत्पादों की प्रदर्शनी लगाई गई है, जहाँ बड़ी संख्या में लोग पहुँच रहे हैं। इस मेले में आकर्षण के केंद्र में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी से जुड़ी यादों को सहेजे गए गांधी संग्रहालय है, जहाँ बापू के दुर्लभ एक हज़ार से अधिक चित्रों में से एक सौ चित्रों को प्रदर्शन किया गया है। इसके अलावा चरखा से स्वावलंबन की उनकी अवधारणा को भी जीवंत होते हुए मेले में दिखाया गया है। झारखंड में बी एफ सात आया तो मचाएगा तबाही। कोरोना के नए सब वेरिएंट बी एफ सात को लेकर आ रही खबरें झारखंड के लिए चिंता पैदा कर रही है। चीन और दूसरे देशों में मची तबाही ने सबके माथे पर बल डाल दिया है। बता दें, झारखंड के लिए डरने की एक वजह यह भी है कि यहाँ वैक्सीन लगाने और लगवाने का आंकड़ा काफ़ी कम है। बता दें, पूरी दुनिया कोरोना वायरस के नए सब वेरिएंट बी एफ सात से सहमी सी है। भारत में अभी हालात पूरी तरह सामान्य है। इसके बावजूद इसके एक डर झारखंड जैसे राज्यों के संदर्भ में यह है कि राज्य में कोरोना वैक्सीन को लेने वाले लोगों ने उदासीनता दिखाई है। साठ प्लस वाले अट्ठाईस लाख बुजुर्गों ने वैक्सीन का बूस्टर डोज नहीं लिया। वहीं अठारह प्लस वाले पचास लाख से अधिक लोगों ने कोविड वैक्सीन का दूसरा डोज तक नहीं लिया है। सीबीएसई प्रैक्टिकल परीक्षा की करानी होगी फोटोग्राफी। सीबीएसई की दसवीं और बारहवीं बोर्ड की प्रैक्टिकल परीक्षाएँ, प्रोजेक्ट वर्क और इंटरनल असेसमेंट दो जनवरी से शुरू होंगे। चौदह फरवरी तक होने वाली परीक्षा को लेकर बोर्ड ने स्कूलों को गाइडलाइन भेज दी है। इसके तहत इस बार परीक्षा के दौरान सभी केंद्रों में फोटोग्राफी करानी जरूरी है। बोर्ड के निर्देश के अनुसार इसमें लापरवाही करने वाले स्कूलों पर कार्रवाई भी की जाएगी। प्रैक्टिकल की परीक्षा में तीस छात्रों का एक ग्रुप होगा। परीक्षा के तुरंत बाद इस ग्रुप की फोटो सीबीएसई की वेबसाइट पर अपलोड करनी होगी। साथ ही परीक्षा, प्रोजेक्ट वर्क और इंटरनल असेसमेंट के मार्क्स भी अपलोड करने होंगे। 2024 का साल झारखंड के लिए भाजपा से मुक्ति का वर्ष होगा। जेएमएम सत्तासीन झारखंड मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय समिति से सुप्रियो भट्टाचार्य ने पार्टी कार्यालय में पत्रकार वार्ता को संबोधित करते हुए कहा है कि सात जनवरी को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह चाईबासा दौरे पर आ रहे हैं। उनका अनुमान है कि अमित शाह का यह दौरा संसदीय सीट को लेकर है। हेमंत सरकार के सफलतापूर्ण तीन वर्ष के कार्यकाल से भाजपा नेताओं में बेचैनी है। उन्होंने कहा है कि 2023 नई चुनौतियां का वर्ष होगा। झामुमो अपने गठन से ही संघर्षों से जूझकर आगे बढ़ा है। अगला वर्ष राजनीतिक तौर पर झामुमो का संकल्प का वर्ष होगा। यही नहीं, 2024 का साल झारखंड के लिए भाजपा से मुक्ति का वर्ष होगा। ज्ञात हो कि 2024 में झारखंड में विधानसभा चुनाव होंगे।
बायोमेट्रिक उपस्थिति का आज से बहिष्कार करेंगे राज्य के चिकित्सक। राज्य सरकार के अधीन कार्यरत सभी चिकित्सक शनिवार से बायोमेट्रिक उपस्थिति दर्ज नहीं करेंगे। ये चिकित्सक दिसंबर माह से बायोमेट्रिक उपस्थिति के आधार पर वेतन भुगतान के आदेश का विरोध कर रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग ने अस्पतालों में उपस्थिति सुनिश्चित कराने को लेकर चिकित्सक व कर्मी समेत आउटसोर्सिंग कर्मचारियों के लिए भी बायोमेट्रिक उपस्थिति अनिवार्य कर दिया है। इसमें जिनकी उपस्थिति जितने दिन की होगी, उतने ही दिन का वेतन भुगतान होगा। बता दें, झारखंड राज्य स्वास्थ्य सेवा संघ इसका विरोध कर रहा है। झासा के सचिव डॉक्टर ठाकुर मृत्युंजय सिंह ने कहा है कि चिकित्सा अपनी ड्यूटी करेंगे, लेकिन अपनी उपस्थिति पंजी में दर्ज करेंगे। सभी सदस्य चिकित्सा बायोमेट्रिक उपस्थिति का बहिष्कार करेंगे। dumka में राष्ट्रीय आदिवासी विद्रोह का कल शंखनाद होगा। आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष सह पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने ऐलान किया है कि राष्ट्रीय आदिवासी विद्रोह का शंखनाद 1 जनवरी 2023 को संताल परगना की राजधानी dumka से होगा। देश भर के आदिवासियों को न्याय, अधिकार और आज़ादी के लिए और एक क्रांति की जाएगी। सरना धर्म कोड को हर हाल में 2023 में हासिल करेगा। झारखंड का पुनर्निर्माण करना है। शहीदों का सपना अबुआ दिसुम अबुआ राज को स्थापित करना है। शुक्रवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने जानकारी देते हुए बताया है कि आदिवासियत की रक्षा में विफल सोरेन खानदान और ईसाई मिशनरियों के खिलाफ आवाज़ बुलंद करेंगे। उन्होंने कहा है कि दिसोम गुरु और ईसाई धर्मगुरु बेकार साबित हो चुके हैं। खुट्टी में थप्पड़ मारने मामले में एसपी ने दिया जांच का आदेश। खुट्टी शहर में वाहन चेकिंग के दौरान डीएवी पब्लिक स्कूल के शिक्षक उमाकांत नाथ को एसआई नवीन कुमार द्वारा सरेआम थप्पड़ मारने के मामले की जांच का आदेश एसपी अमन कुमार ने दिया है। पूरे मामले की जांच खुट्टी सर्किल के इंस्पेक्टर करेंगे। शिक्षक ने घटना की लिखित शिकायत एसपी से की है। इस संबंध में एसपी ने कहा है कि दोनों पक्षों से पूछताछ की जाएगी। जांच रिपोर्ट आने के बाद विभागीय कार्रवाई शुरू की जाएगी। झारखंड में बढ़े सर्दी, खांसी और बुखार के मरीज। अचानक पारा गिरने से लोग सामान्य फ्लू, सर्दी, खांसी के साथ बुखार की चपेट में आ रहे हैं। हर परिवार का एक या दो सदस्य इससे पीड़ित है। सामान्य फ्लू से बचाव के लिए लोग लक्षण के आधार पर पैरासीटामोल, कफ सिरप और एलर्जी की दवा खरीद रहे हैं। बता दें, राज्य में अठारह हजार खुदरा दवा दुकानें हैं, जहां हर दुकान पर रोजाना इस वक्त कम से कम दस लोग सामान्य फ्लू की दवा खरीदने आ रहे हैं। हर आदमी तीन सौ से लेकर पाँच सौ रुपये तक की दवा खरीद रहा है। नए साल पर देवघर मंदिर में डेढ़ लाख श्रद्धालुओं के आने की उम्मीद। नए साल के मौके पर देवघर स्थित बाबा मंदिर में उमड़ने वाली भीड़ को देखते हुए मंदिर प्रशासन की तरफ से तैयारियां पूरी कर ली गई है। इस बाबत जानकारी देते हुए बाबा मंदिर के प्रबंधक ने बताया है कि श्रद्धालुओं के मंदिर में प्रवेश और निकास को लेकर तमाम वैकल्पिक इंतजाम भी किए गए हैं, ताकि अधिक भीड़ होने की स्थिति में आपात स्थिति से निपटा जा सके। इसके अलावा बाबा मंदिर में प्रवेश और निकास और भीड़ को रोकने के लिए जो पूर्व से इंतजाम चले आ रहे हैं, उसी पर अमल किया जाएगा। बता दें, पिछली बार नए साल के मौके पर एक लाख तीस हजार श्रद्धालु पहुंचे थे। इस बार भीड़ ज़्यादा होने की संभावना जताई जा रही है। धन्यवाद।